आर्शिर वच्चनों से हमें अनुग्रहित करें भगवान श्री कृष्ण आरुन की आलहा दिनी शक्ती श्री राधा जी के जनम की शाक्षी जे पावन वजभुमी की पवित्र माटी को प्रणाम करद भए यहां आये भए सभी ब्रजवासिन को मेरी राधे राधे उत्तर प्रदेश के लोगप्रिय मुखमंत्री सिमान योगी आदितिनाज जी केंद्रिय मंत्री परिशत के मेरे साथी सिमान गिरिराची गजेंद्रसी सेखावज जी संजीव बालियान जी रतनलाल कटारिया जी यूपी सरकार के मंत्री लक्ष्मिनाराइन चोधरी जी स्रिकान शर्मा जी साउसद में हमारी साथी बैन हेमा मालिनी जी पार्टी के यहां के अध्यक्ष और पूर्व मंत्री सिमान स्वतंत्र जेव सींजी और विशाल संग्या में आये हुए मेरे प्यारे किसान भाई बहन पशुपालक भाई बहन आप सब को फिर एक बार राद हे राद हे नए जनादेश के बाद काना की नगरी में पहली बार आने का सौभा ये प्राप्त हुआ है मतुरा और पूरे उत्तरपदेश का भरपूर आशिरवाद एक बार फिर मुझे और मेरे तमाम सात्यों को मिला है इसके लिए आपके इस सहयोग के लिए देश हित में निने करने के लिए मैं आपके सामने आज इस व्रज की भूमी से शिष जुकाता हूँ आपका आभार व्यक्त करता हूँ आप सभी के आदेश के अनुरूप बीते सो दिन में हमने अभुत पुर्व काम करके दिखाया है मुझे विश्वास है कि देश के विकास के लिए आपका ये समर्थन और सहयोग निरंतर मिलता रहेगा साथियों ब्रज भूमी ने हमेशा से ही पुरे देश को पुरे विश्व को पुरी मानवता को जीवन को प्रेरित किया है जैसा प्रेरिना स्रोत हमेशा से रहा है जिनकी कलपना ही परिया वरन प्रेम के बिना अधूरी है आप जड़ा सोचिए कालिंदी जिसको हम यमना कहके पुकारते हैं बैजैंती माला मयूर पंक बास की बासूरी कदम की च्छाव और हरी भरी गास चर्ती उनकी धेनूं क्या इसके बिना स्री करश्न की तस्वीर फूरी हो सकती है हो सकती है क्या क्या दूद दही माखन के बिना बाल गोपाल की कलपना कोई कर सकता है क्या कर सकता है क्या सात्यों प्रकूती परियावरण और पशूदन के बिना जितने अधूरे खुद हमारे आराध्य नजर आते हैं उतना ही अधूरापन हमें भारत में भी नजर आएगा परियावरण और पशूदन हमें सासे भारत के आर्थिक चिंतन का बहुत ही महत्वपून हिस्सां रहा यही कारण है कि चाहे स्वच्च भारत हो जल जीवन मिशन हो या फिर क्रिशी और पशूपालन को प्रोट्साहन प्रकृती और आर्थिक विकास में संतुलन बना कर ही हम ससक्त और नए भारत के निर्माण की तरफ आगे बढ़ रहे हैं भाई और बहनों इसी चिंतन को आगे बढ़ाते हुए आज अनेक बड़े संकल्प हमने यहां लिये है और मैं मानता हूँ देश के कोटी कोटी पशुओं के लिए परियावरण के लिए परियटन के लिए ऐसा कारकम आरंब करने के लिए ब्रज भूमी से बहतर हिंदुस्तान में कोई स्थान नहीं हो सकता थोड़ी देर पहले स्वच्छता ही सेवा भियान की शुरुवात की गई नेशनल एनिमल डिसीज उस कंट्रोल प्रोग्राम को भी लॉंच किया गया है पशुओं के स्वास्त सम्वर्दन पोशन और डेरी उद्योग से जुड़ी कुछ अन्य योजनाय भी शुरू हुई है इसके अलावा मथुरा के इंफास्तक्चर और परियतन से जुड़े कई प्रजेश का सलान्यास और उद्गाटन भी आज हुआ है इन योजनाओं परियोजनाओं के लिए आपको बहुत बहुत शुपकामनाएं बहुत बहुत बढ़ाई और मेरे लिए प्रसंदता का विशय है कि आज हिंदुस्तान के सभी क्रशी विज्ञान केंद्रों में उस उस खेत्र के हज्जारों किसान एक-एक केंद्र पर इखटे होकर के इस पाँ और नजारे का अनुभव कर रहे हैं कोटी कोटी किसान और प्रशुपालक आज ब्रज भूमी के साथ टेकनोलोजी से सीधे जुड़े हुए हैं उनको भी मैं नमन करता हूँ उनको भी शुपकामनाएं देता हूँ साथियों अब से कुछ दिन बाद हमारा देश महत्मा गांधी की 150 वी जैन्ति का परवा मनाएगा मात्मा गांधी का प्रकृती के प्रती स्वच्छता के प्रती जो आगर था उससे सीखना अपने जीवन में उतारना हम सभी भारतियों का दाइत्व है और उन्हें यही उत्तम से उत्तम सच्ची स्रधान्जली भी है मात्मा गांधी 150 यह स्प्रेणा का वर्ष है स्वच्छताही सेवा के पीछे भी यही भावना जुड़ी हुई है आज से शुरू हो रहे इस अभियान को इस बार विशेश तोर पर प्लास्टिक के कत्रे से मुक्ति के लिए समर्पित किया गया है भाई और बेहनों प्लास्टिक से होने वाली समस्या समय के साथ गंभीर होती जा रही है आप ब्रजवासितो अच्छी तरह जानते हैं कि कैसे प्लास्टिक पश्वों की मौत का कारण बन रही है इसी तरह नदिया, जीलों, तौलाबों में रहने वाले प्राणियों का वहां की मचलियों का प्लास्टिक को निगलने के बाद जिंदा बचना मुश्किल हो जाता है इसलिए अब हमें सिंगल यूज प्लास्टिक यानि ऐसी प्लास्टिक जिसको एक बार उप्योग करके हम फैंक देते हैं उससे छुटकारा पाना ही होगा हमें ये कोशिस करनी है कि इस वर्ष दो अक्तुबर तक अपने घरों को, अपने दप्तरों को, अपने कारेक्षेत्रों को सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त करें मैं देश भर में गाउं गाउं में काम कर रहे हर सेल्प हेल्प गुरुप से सिविल सोसाइटी से, सामाजिक संगठनों से, युवा मंदलों से, महिला मंदलों से, क्लबों से, स्कूर और कॉलेज से सरकारी और नीजी संस्तानों से, हर व्यक्ति, हर संगठन से, इस अभियान से जुड़ने के लिए रदय पुरवक बहुत बहुत आगरा करता, आपके संतानों के उजवल भविश के लिए, हमें ये करना ही होगा, आप प्लास्टिक का जो कच्रा इखटा करेंगे, उसको उठाने का प्रबन प्रशासन करेगा, और फिर उसको रीसाइकल किया जाएगा, जो कच्रा रीसाइकल नहीं हो सकता, उसको सीमेंट फैक्टरियों में, या फिर रोड बनाने में काम लाया जाएगा, बाई और बेहनों, अब से कुछ देर पहले मुझे, कुछ ऐसी महिलाओं से मिलने का आउसर मिला है, जो विविन्य प्रकार के प्लास्टिक को अलग-अलग करती है, इस प्लास्टिक का अधिकांस भाग, रीसाइकल कर दिया जाता है, इससे उन महिलाओं को आमदनी भी हो रही है, मैं समता हूँ, इस तरह का काम गाउं गाउं में किये जाने की जरूरत है, वेस्टु वेल्ट, यानि कचरे से कंचन की ये सोच ही, हमारे परियावरण की रक्षा करेगी, हमारे आज़ पास के वातावरण को स्वच्छ बनाएगी, साथियों, स्वच्छताही सेवा अभियान के साथ ही कुछ परिवर्तन हमें अपनी आदतों में भी करने होंगे, मैं आप से लाल किले से भी इस बारे में बता चुका हूँ, आज फिर इस विशेव को उठा रहा हूँ, हमें यह ताय करना है कि हम जब भी दुकान में, बाजार में, सबड़ी लेने के लिए, कुछ भी खरीदेरी के लिए जाएं, तो साथ में अपना जोला, थेला, बैग जरूर लेकर के जाएं, कपड़े का हो, जूट का हो, अवश्य ले जाएं, पैकिंग के लिए, दुकानदार प्लास्टिक का उपयोग, कम से कम करें, यह भी हमें सुनिशित करना होगा, मैं तो इसके भी पक्ष में हूँ, कि सरकारी दप्तरों में, सरकारी कारकर्मों में भी, प्लास्टिक की बौतलों के बजाएं, मेटल या मिट्टी के बरतनों की व्यवस्ता हो, साथियों, जब परियावरन साप रहता है, आज पास गंदगी नहीं रहती, तो इसका सीधा और सकारात्म कसर स्वास्त परभई दिखाई देता है, मैं योजगी जी की सरकार की प्रसंसा करूँगा, कि वो स्वच्छता और स्वास्त को लेकर, बहुत गंबीरता से काम कर रही है, ये उनकी सरकार की कोशिशों का ही परणाम है, और जिसका अभी विस्तार से ब्योरा, योगी जी ने दिया, मस्तिस का ज्वर के कारण, उस बुखार के कारण, और पार्लामेंट का कोई ऐसा सत्र नहीं जाता था, जब योगी जी जब पार्लामेंट के मेंबर थे, इस मुद्दे पर, दर्दनाक कथा सुना करके, देश को जगाने की कोशिश करते थे, हजारों बच्चे, मरते रहते थे, जब योगी जी की सरकार बनी, अभी तो सुरुवात थी, लेकिन उसी मौत को लेकर के, जिस योगी जी ने, जिस बिमारी के खिलाब जिन्दिगी पर लड़ाई लड़ी, पार्लामेंट को जगाया, देश को जगाया, कुछ बेस्ट अड इंटरेस्ट गुरूपों ने, उस सारे हाथ से को, पुरानी बातों को भुला करके, उनी के माथे पर मड़ दिया, लेकिन योगी जी डिगे नहीं, डरे नहीं, जिस मुद्दे को लेकर के 30-40 साल से वो लगातार काम कर रहे थे, उसको उन्होंने छोड़ा नहीं, और अभी जो आंकड़े दे रहे थे, वो आंकड़े, मैं नहीं जानता हूँ, मीडिया की ध्यान में आयेगा कि नहीं आयेगा, लेकिन देश को जुरूर ध्यान देना चाहिए, कि इस प्रकार से, जिस गंबीर बिमारी, जिसका मूल कारण गंदगी, और हमने हमारे हजारों बच्चे खो दिये, काफी मात्रा में सफलता के साथ, योगी जी की सरकार आगे बढ़ रही है, मैं उन्हें इस मानवता के पवित्र कारे में स्वच्चता को बल दे करके बच्चों की जिन्दगी बचाई है, इसके लिए इसमें जुड़े हुए सब किसी को, नागरिकों को, परिवारों को, संस्ताओं को, सरकार को, हर किसी को बढ़ाई देता हूँ, और एक प्रकार चे आभार व्यक्ट करता हूँ, साथियों परियावरण और स्वास्त से ही जुड़ा एक और विचै है, जल संकट और जल संकट का उपाय है, जल जीवन मिशन इस मिशन के तहट जल समुरक्षन और हर गर जल पहुँचाने पर बल दिया जा रहा है जल जीवन मिशन का बहुत बड़ा लाब हमारे गाउं में रहने वाले लोगों को मिलेगा किसानों को मिलेगा और सबसे बड़ी बात हमारी माता और बहनों को सुवीधा मिलेगी पानी पर खर्च कम होने का सीधा मतलब है कि उनकी बच्चत भी बड़ेगी साथियों किसानों की आय बढ़ाने में पशुपालन और दूसरे वैवसायों का भी बहुत बड़ा रोल है पशुपालन हो मठली पालन हो मुर्गी पालन हो या बदुमख़्ी का पालन हो इन पर किया गया निवेश जादा कमाई कराता है इसके लिए बीते पांच वर्षों में क्रिशी से जुड़े दूसरे विकल्पों पर हम कई नए एप्रोच के साथ आगे बढ़े हैं पशुदन की गुणवत्ता और स्वास्त से लेकर देरी प्रोडक्स की वराइटी को विस्तार देने के लिए जो भी जरुरी कदम थे वो उठाए गए हैं दुधारू पशुओं की गुणवत्ता सुनिश्टित करने के लिए पहले रास्तिय गोकुल मिशन शुरू किया गया और इस वर्ष देज भर के पस्वों की उचित देखरे के लिए काम देनु आयोग बनाने का मिलने हुआ इसी नई एप्रोच का परणाम है कि पांच साल के दौरान दूद उत्पादन में करीब साथ प्रतिशत की व्रद्दी हुई है साथ ही किसानों पसूपालकों की आयमें इससे करीब तेरा प्रतिशत की आउसत बर्दोत्री दर्ज की गई है और मैं अपना एक अनुफ़व बताओं आफरिका में एक छोटा सा देश है रवांडा मैं पिछले वर्ष महां गया था और वहां यहां जो खबरे आई उसको लेकर कुछ लोगा ने तुफान भी खड़ा कर दिया था कि मोदी जी ने रवांडा में जाकरके दाइसो गाई बैट करने का कारगम किया लेकिन देश के सामने पूरी बात लाई नहीं गई रवांडा जैसा देश आफरिका का देश वहां एक अधबूत योजना चल रही है वहां की सरकार रवांडा में गाउं के अंदर गाई बैट देते हैं लोगों को और फिर उनका जो पहला पहली बच्छडी होती है वो नियम है कि वो सरकार वापिस लेती है और जिसके पास गाई नहीं है उसको वो बच्छडी बैट दी जाती है यह पूरा चेंग चलता है और उनकी कोशिस है कि रवांडा के गाउं में हर गड़ के पास गाई पशुपालन दुदुदपादान और उसकी एकोनोमी का आधार बने बहुत ही बड़िया डंक से उन्होंने इसका प्लान किया हुआ है कुछ लोगों के कान पर अगर ओम सब्द पढ़ता है तो उनके बाल खड़े हो जाते हैं गाई शब्द पढ़ता है तो उनके बाल खड़े हो जाते हैं उनको लगता है देश सोलवी सतरवी सताब्दी में चला गया ऐसा ग्यान देश को बरबात करने वालों ने बरबात करने में कुछ नहीं छोड़ा है और इसलिए हमारे भारत के गरामेंट जिवन की अर्थववस्ता में पशुधन बहुत मुल्यबान बात है कोई कल्प ना करे क्या पशुधन के बिना अर्थववस्ता चल सकती है क्या गाउं चल सकता है क्या गाउं का परिवार चल सकता है क्या लेकिन पता नहीं कुछ शब्द सुनते ही कणन्ट लग जाता है कुछ लोगों साथ यो पशुधन को लेकर सरकार कितनी गंबीर है इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि सरकार बनने के बाद सो दिन में जो बड़े फैसले लिये गए उनमें से एक पशुधन के टिका करन से जुड़ा हुआ है इस अभियान को विस्तार देते हुए रास्तिय पशुधन रोग नियंत्रन कारकम और कृत्रीम गरबादान कारकम की शुरुवात की गई है साथियों आप सभी ये बलीभाती जानते हैं कि पशुधन का बिमार होना कितना बड़ा जटका होता है हमारे पशु बार बार बिमार नहों उनके इलाज पर किसानों को बेवज़ग खर्च ना करना पड़े पशु पालक को खर्च ना करना पड़े इसी सोच के साथ आज 13,000 करोड रुपिये के एक बड़े अभियान की शुरुवात की गई है FMD FMD यानि Food and Mouth Disease उससे मुक्ती पूरा भारत इस बिमारी से पशुओं को मुक्त करें इसका एक ब्यापक अभियान हम आरंब कर रहे हैं FMD यानि Food to Mouth Disease यानि हमारे उत्तरप्रदेश के गावों में कुछ हिलाकों में उसके लिए शब्द परोग रहता है मुपका ये मुपका जो बिमारी है उसके उपाए बिमारी से मुक्ती का ही अभियान है और आप हैरान हो जाएंगे दुनिया के कई देशों ने इस काम से अपने देश में अभियान चला करके पुशूओं को इस बिमारी से मुक्ती दिला दी है कई छोटे छोटे देश गरीब देश उन्होंने काम कर दिया है लेकिन दुर्भागे से इतनी सरकारे आकर के गई इसको अभियान पर लिए बिना हम परणाम प्राप्त नहीं पकर पाएंगे दुनिया के गरीब छोटे देश अगर पसू को मुसिबत से बाहर निकाल सकते हैं तो ज्रीकष्टर की धरती पर तो कोई पसू ऐसी मुसिबत में जीना नहीं चाहिए और इसे मुक्ति के लिए 51 करोड गाय, बैज, बेड, बकरी और सुवनों को साल में दो बार तिके लगाये जाएंगे इतना ही नहीं जिन पशू का तिका करण हो जाएगा उनको पशू आधार यानि यूनिक आईडी देकर कानों में टैग लगाया जाएगा पशू को बकाईदा स्वास्त काड़ भी जारी किया जाएगा भाई और बहनों इन कार्यकमों का उदेश बिलकुल साफ है हमारा पशू धन स्वस्त रहे पोशित रहे और पशू की नई और उत्तम नसलों का विकास हो इसी रास्ते पर चलते हुए हमारे पशू पालकों की आई भी बढ़ेगी हमारे बच्चों को उचीत मात्रा में दूद भी उपलपत होगा और दुनिया के सबसे बड़े दूदू दुत्पादक के रूप में बारत की पहचान भी बननी रहेगी बाई और बहनो बारत के डेरी सेक्टर को विस्तार देने के लिए हमें इनोवेशन की जरुवत है नई तक्निक की जरुवत है ये इनोवेशन हमारे ग्रामिंट समाच से भी आए इसलिए आज स्टार्ट अप ग्रांड चलेज मैं खास करके नवजवानों को कहता हूँ बैंगलोर हैदराबाद मैं स्टार्ट अप की जाल चल पर काम करने वाले देश के हनहार नववानों को विशेश रुप से कहता हूँ IIT में पढ़ने वाले हनहार चात्रों को विशेश रुप से कहता हूँ आए स्टार्ट अप ग्रांड चलेंज के अंदर जिसकी आज मैं शुरुवात कर रहा हूँ आप उससे जुड़िये और आप हमें समाधान खोजना है कि हरे चारे की उचीती ववस्ता कैसे नुश्ची सुनिश्चित हो उन्हें भी पोशक अहार कैसे मिले प्लास्टिक की थेलियों का सस्ताव और सुलब विकल्प क्या हो सकता है ऐसे अनेक मिशाओं का हल देने वाले स्टार्ट अप शुरूद होने चाहिए शुरू किये जा सकते हैं और भारत सरकार आज उस चैलेंज को आपके सामने लॉंच कर रही है आईए नएने आडियाट लेकर के आईए अरे देश की समस्याओं का सभाधान देश की मिट्टी से ही निकलेगा ये मेरा विश्वास है मैं अपने विवास साथियों को आस्वस्त करता हूँ कि उनके आईडियाद पर गंबीरता से विचार होगा उन्हें आगे बढ़ाया जाएगा और जरूरी निवेश की विवस्ता भी की जाएगी इससे रोजगार के अनेक ने अवसर भी तैयार होंगे साथियों मत्वुरा सहीट ये पूरा ब्रजक्षेत्र तो आध्यात्म और आस्था का स्थान है यहां हैरिटेज टुरिजम की असिम संभावनाए है मुझे खुशी है कि योगी जी की सरकार इस दिशा में सक्रियता से काम कर रही है आज मत्वुरा नंदगाव गोवर्धान बरसाना में सुन्दरी करान ब्यूटिफिकेशन और कनेक्टिविटी से जुड़े अनेक प्रोजेक का उदगाटान और सिलान न्यास किया गया है यहां बनने वाली सुभिदाएं सिर्फ यूपी के लिए ही नहीं बलकि पूरे देश के लिए वहाँ पी-म की जो मेडिकल टीम है वो जरा वहाँ पहुँचे और वो साथी गीर गए है उनको जरा मदद करें पी-म की जो मेडिकल टीम है वो तुरंद वहाँ पहुँचे यहां बनने वाली सुभिदाएं सिर्फ यूपी के लिए नहीं बलकि पूरे देश के टुरिजम को बहुत ताकत देने वाली है बीते पांच बर्षों में टुरिजम का जिस तरह से प्रोचान दिया गया है उससे भारत की रैंकिंग में बहुत बड़ा सुधार आया है कुछी दिन पहले टुरिजम की ग्लोबल रैंकिंग के प्रणाम आये है इसमें भारत 34 नंबर पर पहुँच गया है जबकि 2013 में भारत 65 नंबर पर था भारत की ये सुधरती हुई रैंकिंग इस बात का भी गवा है कि शेत्र में भी रोजगार के नए आउसर निरंतर बने रहे है साथियों 11 सितंबर का आज का दिन एक और वज़स से विशेश है एक सदी पहले आजी के दिन स्वामी विवेकारंजी ने शिकागों में अपना अईतिहासिक बासन दिया था उस बासन के माध्यम से पूरे बिश्वने हिंदुस्तान की संस्कृति हमारी परंपराओं को और गहराई से समझा था अपने सम्मोधन में स्वामी विवेकारंजी ने विश्व स्वांति के लिए बारत का दर्शन भी सामने रखा था लेकिन दुर्भागे देखिए उसी 11 सितंबर को 9-11 को अमेरिका में इतना बड़ा आतंग की हमला किया गया कि दुनिया दहल गई बाई यूर बेहनो आज आतंग बाद एक विचारधारा बन गई है जो किसी सरहत से नहीं बन दी है ये एक ग्लोबल प्राब्लेम है ये ग्लोबल थेट बन गया है जिसकी मजबूत जड़े हमारे पडोस में फल फुल रही है इस विचारधारा को आगे बढ़ाने वालों को आतंग बादियों को पना और प्रसिक्षन देने वालों के खिलाब आज पूरे विश्व को संकल्प लेने की जरुत है कड़ी कारवाई की जरुत है भारत अपने स्तर पर इस चुनावती से निपटने में पूरी तरह से सक्षम है यह हमने भी दिखाया भी है और आगे भी दिखाएंगे हाल में आतंग निरोधी कानून को कड़ा करने का फैसला भी इसी दिशा में किया गया प्रयास है अब संगठनों का नाम बदल कर आतंग की अपने कारणामों को नहीं छुपा पाएंगे बाई और बहनों समस्या चाहे आतंग की हो प्रदुशन की हो बिमारी की हो हमें मिलकर इनको पराजित करना है आए संकल पबद होकर आगे बढ़ें और आज जिसु देश के लिए हैं हम यहां इखटे हुए हैं उनको हासिल करने का प्रयास करें एक बार फिर आप सभी को विकास की अनेक अनेक नई नई परियोजनाओं के लिए मेरी तरब से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ आप सभी का रदैस से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ मेरे साथ पुरी ताकत से बोलिए दोनों हाथ उपर करके बोलिए भारत माता की थारत माता की थारत माता की थारत माता की थारत दन्यवाद